नमस्कार दोस्तों मेरे राजनतिवारी आप सभी लोगों का मेरे सिनल जोतिश मंत्र में हार देख स्वागत करता हूँ आज के हमारी वीडियो का वीशे है मकर सक्रांती मकर सक्रांती क्या है? मकर सक्रांती हम क्यों मनाते हैं? इस वर्ष मकर सक्रान्ती कब बना ही जाएगी और मकर सक्रान्ती पर पूजा और इसनान करने का शुब मुर्थ क्या है इन सभी बातों पर आज हम चर्चा करेंगे मकर सक्रान्ती बना है दो शब्दों से मिलकर मकर प्लस सक्रान्ती तो पहले हम जानते हैं सक्रान्ती सक्रांती जो होती है सूरी का राशी परिवर्तन ही सक्रांती कहलाता है मतलब क्या होता है कि सूरी हर साल बारा बार अपनी राशी परिवर्तन करता है मनें एक वर्ष में देखा जाए तो बारा सक्रांती आती है तो सूरी का एक राशी से दूसरी राशी में परिवर्तन या एक राशी से दूसरी राशी में गमन या के सकते हैं संक्रमन ही सक्रान्ति कहलाता है अब बात करते हैं मकर सक्रान्ति अब प्रश्णी ये उठता है कि अगर साल में बारावार सक्रान्ति आती है तो फिर मकर सक्रांती ही क्यों महत्पूर्ण है या मकर सक्रांती को ही हम तेवार के रूप में क्यों मानते है इसके पीछे क्या तत्य है तो सबसे पहले हम बात करते हैं वेग्यानिक तत्य की या वेग्यानिक अधार की या यू कहले कि इसके पीछे वेग्यानिक दरश्टी का जो समय होता है याने च्छे महीने का जो समय है उस समय सूरी से आने वाली जो किरणे हैं वह सहत के लिए बहुत ही फाइदे बंद होती है और इस टाइम सूरी की किरणों के नीचे बेठने से यह सूरी की रोशनी में या सूरी के नीचे बेठने से आपको मन की शानती मिलती और इस समय सूर्य से निकलने वाली जो हानी कारण किरने हैं उनका असर प्रत्वी पर कम पड़ता है जिसके कारण हमारी इसकिन संबंदी जो डिसीज होती है या तोचा संबंदी जो भी रोग होते वो नहीं हो पाते अब हम बात करते हैं इसके अध्यात्मिक पहलू की अभी ह समय से सूर्य उत्तरायन हो जाते हैं मतलब अब सूर्य की जो परिक्रम है या परिभ्रमन है वो पूर्व से उत्तर होती हुई पश्यम की तरफ होती है और इससे जो पहले वाला समय होता है उसमें सूर्य दक्षणायन होता है यानि कि सूर्य के परिक्रमन है वो पूर्व द के जो तेस देवता लोगोगों का दिन होता है और जुस शूरी का दख्श्नायन होता है यानि कि जो सिख मन्द वाले होते हैं तो उसमें जो देवता लोगों exists èंच यानिकी रात्री होती है तो इससे सीघर सिधर सभाद है कि अगर अगर आप किसी सोते हुए इंसान को कुछ भी पूजा करोगे तो शायद वो उतना उसको नहीं ले उस पूजा को लेकिन अगर किसी जाकते हुए देवता की पूजा करोगे या जाकते हुए किसी भी भगवान की पूजा करोगे तो उसका असर चादे होता है इसलिए इन महिन गंगा भागिरत की पीछे चलती हुई कपिल मुनि के आश्रम से होते हुए सागर में जाकर मिली थी और इस दिन यनीं की मकर्शक्रानती के दिन गंगा में इसनान करने का बहुत महत्व है वह पर तर तथ्य है कि इसी दिन से जो कुम्ब मेला है यने कुम्ब इसनान है उसका पहला इसनान मकर्शक्रांती के दिन से शुरू होता है तो यह थे उसके कुछ अध्यात्मिक तैथ्य जिसके कारण हम मकर्शक्रांती को ही महत्पूर्ण मानते हैं अब हम बात करते हैं कि मकर सकरांती कैसे मनाई जानी चाहिए या कैसे मनाते हैं तो इसके लिए आप सुबह याने प्राते काल उटकर तिल का उटन लगाए अपने शरीर पर और इसनान कर लें और इसनान करने के लिए जो पानी आप यूज़ करें वो किसी पवित्र नदी का इस्तमाल करें या पवित्र तीर्थ के जल से आप नहाएं अगर वह उपलब्द नहीं है तो दूद और दही से भी अब इसनान कर सकते हैं और अगर आप ऐसा भी नहीं कर सकते तो आप साधरन पानी लीजिए और उसमें सारे जो पवित्र नदी हैं उनका नाम लेकर आप उनस दिन करना यह वर्जित है किसी भी प्रकार का ब्रक्ष या फसल को काटना वर्जित है यह आप नहीं काट कर सकते कठोर बोलना अब शब्द बोलना किसी की बुराई करना यह भी इस दिन वर्जित है वैसे तो यह काम किसी दिन भी नहीं करना चाहिए लेकिन खासकर इस दिन तो बिल्कुल ना करें भैस तथा गाय का दूद निकालना भी वर्जी थे इस दिन और रती क्रिया भी आप इस दिन ना करें तो बहतर होगा तो चली ये तो होगई सक्रांती से जुड़ी कुछ बाते हैं अब हम बात करते कि इस वर्ज यानि 2019 में सक्रांती किस दिन मनाई जाएगी तो 2019 में सक्रांती 15 जनवरी मंगलवार के दिन मनाई जाएगी बैसे तो सक्रांती 14 जनवरी को मनाई जाती है लेकिन इस बर्स सूरी का जो राशी परिवर्तन है यानि सूरी धनु राशी छोड़कर मकर राशी में जो परिवर्तन हो रहा है वो रातरी दो बच के 31 मिनिट को हो रहा है यानि रातरी दो बच के 31 मिनिट के बाद जो है सूरी अपनी मकर राशी में जाएगा है ना मकर सक्रा सबसे अच्छा समय जिसमें की आप इसनान कर सकते हैं और दान आदी जो भी आपको पूजार्चना करनी है वो जो इसका सबसे अच्छा टाइम रहेगा सूर्य दे से लेके 10 बज के 31 मिट तक यानि सुबह सूर्य उद्य से यानि जब भी सूर्य उद्य हो तब से लगा के आप सूबह 10 बच के 31 मिट तक इसनान, दान या पूजा आइचना कर सकते हैं यह सबसे अच्छा टाइम रहेगा सूर्य उद्य सूर्य सूर्य combinesना तक पूरा टैम अच्छा है है आप कभी इसनान कर सकते हैं लेकिने वह सlorवर्य दान समय रहेगा और जो पहले बताया यनिकि यह स किसे लगा आपको यह वीडियो और इसमें देगे जानकरी अगर आपको यह पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे जोतिश मंत्र को सब्सक्राइब कीजिए आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं एक नए विश्य के साथ तक आप रहें खुश और